ब्रिटिश साम्राज्य की पुलिस का एस्टेब्लिशमेंट 1860-61 का जो एक्ट था उसके हिसाब से उसका स्थापन हुआ। जैसे मैंने पिछली बार न्यायपालिका के बारे में बताया था, न्यायपालिका बैठाई गई थी केवल और केवल ब्रिटिश साम्राज्य को आगे बढ़ाने के लिए। उसी तरह से पुलिस का प्रशासन भी केवल इसीलिए बैठाया गया था कि कैसे ब्रिटिश साम्राज्य का शासन अच्छी तरह से चले, लंबा चले। 1857 की क्रांति के बाद ये सारे बदलाव आए थे, न्यायपालिका और पुलिस का प्रशासन। इनका एस्टेब्लिशमेंट ही इसीलिए किया गया था कि ब्रिटिश साम्राज्य की जो नींव है वो सॉलिड बने और इनका प्रशासन जो है वो लंबा चले, उनका साम्राज्य जो है वो लंबा चले, भारत के लोगों से उनको डर ना रहे। उनकी पुलिस की ट्रेनिंग ऐसी थी कि पुलिस भारतीय होने के बावजूद उनकी सारी लॉयल्टी ब्रिटिश की तरफ थी। उनके मास्टर्स ब्रिटिश ही थे, क्योंकि नमक उनको ब्रिटिश से मिलता था, इसलिए वो नमक हलाली ब्रिटिश के साथ ही करते थे। उस समय उनके माइंड में कोई भी तरीके का देश प्रेम नहीं था। वो क्रूर थे, भ्रष्ट थी, बेईमान थी और ब्रिटिश साम्राज्य के ऑफिसर्स के साथ मिली जुली थी। एक एग्जाम्पल है 1930 का जो सिविल डिसोबीडियंस हुआ था, उसके दौरान पुलिस ने 60,000 भारतीयों को गिरफ्तार किया था, बहुतों को पीटा था और इस तरीके से पीटा गया कि वो मृत्यु की गोद में चले गए। 1947 में भारत को स्वाधीनता मिली। स्वाधीनता के बाद हमारी पुलिस का क्या हुआ? पुलिस वही 1860-61 में जो पुलिस एक्ट बना था उसी के तहत काम करती रही। नए कोई रिफॉर्म्स पुलिस के अंदर नहीं आए कि पुलिस जो है वो साम्राज्य के लिए है, वो राष्ट्र के लिए है, वो नागरिकों के लिए है। नागरिकों को उस समय भी पुलिस के पास जाने में डर लगने लगा। स्वाधीनता के बावजूद नागरिक जो थे वो तब से आज तक पुलिस के पास जाने में डरते हैं। क्यों है ये? क्योंकि पुलिस में कोई रिफॉर्म्स नहीं आए। पहले पुलिस जो थी वो ब्रिटिश साम्राज्य की सेवा करती थी और आजादी के बाद ये जो पुलिस थी ये नए भारतीय जो नेता थे, जो भारतीय सरकार थी, ये उन्हीं की सेवा करती थी। और भारतीय सरकार ने पुलिस को इतना अधिक नागरिकों के विरुद्ध में यूज किया, उसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। मेरे को अभी तक ये कारण नहीं समझ में आया कि Police Reforms नहीं हुए, लेकिन जनता की तरफ से कोई भी विरोध नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? आज 70 साल से ऊपर हो गया हमारी स्वाधीनता को, उसके बाद भी जनता से कोई विरोध नहीं हुआ। और जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज थी, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के मैनिफेस्टो में ये नहीं था कि Police Reforms वो बनाएंगे, पुलिस को, सारे सिस्टम को वो रिफॉर्म करेंगे। पहला नेशनल पुलिस कमीशन 1977 में जब इंदिरा गांधी इमरजेंसी के बाद इलेक्शन हार गई और जनता गवर्नमेंट राजगद्दी पर बैठी, 3 साल लग गए उस कमीशन को अपनी रिपोर्ट देने में। बहुतों से इंटरव्यू किया, डिस्कशंस किए, चर्चाएं करी और उसके बाद मोटे मोटे 8 वॉल्यूम्स में उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी। रिपोर्ट देने के कुछ समय बाद जनता गवर्नमेंट गिर गई, इंदिरा गांधी दोबारा इलेक्शन जीतकर वापस सरकार बना ली और ये जो आठों के आठों वॉल्यूम से Police Reforms के, ये कोल्ड स्टोरेज में चले गए, शेल्व कर दिए गए। इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं हुआ, पार्लियामेंट तक में इसको प्लेस नहीं किया गया जो कि उनको करना चाहिए था। केवल एक ही कारण इसका है, सारे नेता चाहते हैं कि पुलिस जो है वो उनकी उंगलियों पे नाचे, ना कि नागरिकों की सेवा करे। आपको मैं कुछ एग्जाम्पल्स बताता हूँ। बिहार में लालू यादव के समय कितनी गलत बातें हुआ करती थी, किडनैपिंग होती थी, लड़कियों के रेप होते थे और पुलिस उन सब में कंप्लिसिट थी। कोई भी व्यक्ति की हिम्मत नहीं थी कि इसके अगेंस्ट में पुलिस में जाके एफआईआर कर दे, क्योंकि अगर एफआईआर हुआ तो जिस व्यक्ति ने एफआईआर करी है उसकी शामत आ जाएगी। पुलिस और राजनेता ये सारे के सारे मिले जुले थे, गुंडे राजनेता ये लालू के कैबिनेट में, लालू की सरकार में थे और सब जगह गुंडा राज था। यूपी के अंदर क्या हुआ, मुलायम सिंह के समय, अखिलेश के समय पुलिस की भर्ती में सारे के सारे यादव पुलिस में भर्ती कर लिए गए। उनकी सारी लॉयल्टी यादवों के साथ, मतलब मुलायम जी के साथ, अखिलेश के साथ, और उस वजह से फिर से उनकी सरकार में सारे के सारे गुंडे और पुलिस जो है उन गुंडों का राज आगे बढ़ाने के लिए तैयार। आजम खान का नाम सबने सुना है, आप लोग विश्वास नहीं करेंगे, आजम खान की भैंस चोरी हो गई, सारा पुलिस प्रशासन जो है वो उसकी भैंसें ढूंढने में जुट गया, आम नागरिकों की कोई वैल्यू नहीं। सारी की सारी भैंसें उनके यहाँ पहुंच गई। भैंसें पहुंचने में क्योंकि देर हो गई तो 3 पुलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया। ये हमारा राजतंत्र और ये हमारा पुलिस का प्रशासन तंत्र। पालघर का मामला तो हाल ही में आया है, उसके वीडियोस भी कितने बन के सामने, इतने अनगिनत सर्कुलेट हुए वो वीडियो आप सबने देखे होंगे। गुंडों ने पालघर में स्वामियों को, संतों को, साधुओं को पीटना शुरू किया। पुलिसकर्मी वहां पे मौजूद थे। पालघर के वो जो साधु थे उन्होंने उन पुलिसकर्मियों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करी, आप हमें बचाइए। पुलिस के पीछे जाके खड़े हो गए जिससे कि वो बच जाएं। पुलिस ने उनका हाथ पकड़ के और गुंडों के सामने सौंप दिया और बाद में न्यूज में सबको पता चला कि वो गुंडों ने उन सारे साधुओं को मार मार के समाप्त कर दिया। बंगाल की बात अभी हाल ही में इलेक्शन के बाद सबने सुनी है, ममता जीत गई और उसके बाद कितना बुरी तरह से हिंदुओं को रौंदा गया। पुलिस खड़ी खड़ी देखती रही, महिलाओं के साथ रेप हुआ, चोरियां कर ली गई, डकैती कर ली गई, लोगों के घरों को तोड़ दिया गया। पुलिस के पास अगर एफआईआर लिखाने के लिए चले गए, पुलिस ने एफआईआर नहीं लिखा। बंगाल के गवर्नर की रिपोर्ट है। तो पुलिस और राजतंत्र का प्रशासन, ये दोनों के दोनों ऐसे मिले हुए कि जनता का हाल बहुत बुरा। ये प्रशासन हम सबको बदलना पड़ेगा, हम सबको इसका विरोध करना पड़ेगा। अगर हम नहीं करेंगे तो अगले 100 वर्षों तक यही चलने वाला है। जैसे हमारी न्यायपालिका इंडिपेंडेंट है, मेरा अपना मत है, हमारा पुलिस प्रशासन भी इंडिपेंडेंट होना पड़ेगा। राजतंत्र के प्रशासन के अंडर में नहीं हो सकता, नहीं तो उसका वो मिसयूज होगा, उनकी मिली जुली भगत होगी, करप्शन रहेगा, क्रूरता रहेगी और अन्याय होगा।